ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करते ही जैसे ही मैं ब्लॉग पोस्ट को लाइव करता हूँ विद इन 24 आवर्स में मेरी वो ब्लॉग पोस्ट पहले पेज पर रैंक कर जाती है। और जितनी भी आज के टाइम में जितनी भी मैं ब्लॉग पोस्ट पब्लिश कर रहा हूँ अपने इस ब्लॉग पर, उसकी सारी blog post with in 24 hours में रैंक हो जा रही है। या तो वो पहले पेज पे आ रहा है या फिर वो ब्लॉग पोस्ट दूसरे पेज पर आ रही है। तो भाई ऐसा मैं क्या कर रहा हूँ, इसके पीछे दो मेन रीजन है। ऐसा मैं क्या कर रहा हूँ जिससे मेरी सारी ब्लॉग पोस्ट रैंक हो रही है। अगर आप लोगों का यहाँ पर रैंक नहीं हो रही है ब्लॉग पोस्ट तो आप भी इन सारी चीज़ों को फॉलो कर सकते हो। और मैं यहाँ पर आप लोगों को पता है जेन्युइन जो चीज़ें करता हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर प्रूफ दिखा देता हूँ। सबसे पहले प्रूफ देख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे कि, कि आपको करना क्या है ताकि आपकी भी blog post with in 24 hours में रैंक हो जाए। तो भाई आ चुका हूं मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहां पर मैं बात कर रहा हूं अपने हिंदी ब्लॉग की, जो कि है मंगेश भारद्वाज डॉट कॉम। जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं, यहां पर जो भी है ये एक मल्टी निश ब्लॉग है, ठीक है, मल्टी निश ब्लॉग है जिसमें अलग अलग कैटेगरीज का कंटेंट यहाँ पर मैं डालता हूँ। और यहाँ पर पूरा का ये हिंदी हिंदी या इंग्लिश ब्लॉग मान लो, जहाँ पर हिंदी इंग्लिश मिक्स कंटेंट है यहाँ पर। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर अपने डैशबोर्ड में मैं जाता हूं, यहाँ पर पोस्ट में मैं जाता हूं एंड यहाँ पर देखो, और लाइव आप लोगों के सामने एक पोस्ट भी पब्लिश करके दिखाऊंगा एंड उसके कुछ घंटे बाद देखना ये पोस्ट भी विद इन 24 आवर्स से कम में भी पहले पेज पर या दूसरे पेज पर रैंक कर रही होगी। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूं। तो भाई ये देखो, ये ब्लॉग पोस्ट है नींद भगाने के उपाय इन 2023। ये ब्लॉग पोस्ट आप देख सकते हो कब मैंने पब्लिश करी है, 2023 आठवें महीने 17 तारीख को नौ उनतीस ए एम, यानी कि आज अगर मैं दिखाऊं, आज है 18 तारीख, ये ब्लॉग पोस्ट में मैंने पब्लिश करी है 17 अगस्त को 2023 में नौ बज के उनतीस ए एम पे सुबह। अब यहाँ पर मेरी इस ब्लॉग पोस्ट को मैं ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले तो देख लो भाई, अगर आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जो मेन दो चीज़ें वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर आपको अपना कंटेंट रैंक कराना है ना तो कंटेंट क्वालिटी वाला होना चाहिए। वहाँ पर आपने जो भी टॉपिक लिया है उसके बारे में सारी चीज़ें कवर अप होनी चाहिए, प्रॉपर इमेजेस होनी चाहिए, प्रॉपर इन डिटेल कंटेंट होना चाहिए। अब भाई देखो, इस कीवर्ड का यहाँ पर इस ब्लॉग पोस्ट का मेन कीवर्ड क्या है, नींद भगाने के उपाय, ठीक है। अब इसी को मैं कॉपी करता हूँ, मैं जाता हूँ यहाँ पर गूगल पर, और अगर आप लोगों को मेरी बात पे विश्वास नहीं तो आप खुद से भी जाके सर्च कर सकते हो, ठीक है। मैं गया गूगल पर, मैंने यहाँ पर जो मेन कीवर्ड है जो मैंने इसमें टारगेट करा था, नींद भगाने के उपाय, इसको मैं सर्च करता हूँ। जैसे ही मैंने सर्च करा, यहाँ पर मैं नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ये देखो भाई साहब पंद्रह नंबर पे मैंने बोला था ना, जो भी मैं ब्लॉग पोस्ट पब्लिश कर रहा हूं वो तो या तो पहले पेज पर या दूसरे पेज पर रैंक हो रही है विद इन 24 डेज में। यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हो, एक दिन पहले यानी कि आज 18 है, कल 17 तारीख को मैंने ये ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करी थी और ये 15वें नंबर पर रैंक कर रही है। अब थोड़ा और बढ़िया एसईओ करके, और यहाँ पर मैंने इसके कोई भी बैकलिंक नहीं बनाए हैं, सिर्फ यहाँ पर यहाँ पर क्वालिटी कंटेंट लिखा है, उसके बाद इसका ऑन पेज किया है और सीधा पब्लिश कर दिया है। मैंने किसी सोशल मीडिया पर भी, ना फेसबुक पर, ना यहाँ पर Instagram पर, ना यहाँ पर फेसबुक ग्रुप में, टेलीग्राम पे, कहीं पे भी शेयर नहीं करा है, सिर्फ क्वालिटी कंटेंट लिखा है और पब्लिश कर दिया है। तो जो आप लोगों की प्रॉब्लम आती है ना कि भाई इंडेक्सिंग नहीं हो रही है, ये नहीं हो रहा, तो अगर भाई चीज़ें आप ऑथेंटिक तरीके से करोगे तो सारी चीज़ें होती हैं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। चलो ये तो ये वाला आर्टिकल हो गया, ठीक है। और हम देख लेते हैं, जो भी आप देखोगे उससे पहले देखो ये एक आर्टिकल लिखा था, kitty party meaning in Hindi. अब ये आप देखो, अब इसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूं, ठीक है। अब इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूं। ये देखो, ये पूरा आर्टिकल है, प्रॉपर टेबल ऑफ कंटेंट है, प्रॉपर हेडिंग है, इमेजेस है, जो भी सारी चीजें होती है, एक ए वन क्वालिटी कंटेंट लिखा हुआ है। और अगर इसकी पब्लिश डेट देखोगे तो ये भी हमने यहाँ पर आप देख सकते हो सत्रह तारीख को ही पब्लिश करा था, सत्रह अगस्त 2023 नौ बजे, ठीक है। अब अब इसका मेन जो कीवर्ड हमने टारगेट करा था वो था kitty party meaning in Hindi, ठीक है। इसको मैं कॉपी करता हूँ, अगेन गया मैं गूगल पे, गूगल पे मैंने इसको सर्च कर दिया और उसके बाद देखते हैं कहाँ पर ये रैंक कर रहा है। पहली पोजीशन, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, और यहाँ पर देखो पहले पेज पर सातवीं पोजीशन पर मेरा आर्टिकल रैंक कर रहा है। आप लोगों के सामने लाइव प्रूफ है। उसके बाद और कोई देख लो, जैसे ये है हजार अमेजिंग फैक्ट्स इन हिंदी, इसको आप देखो मैंने 16 तारीख को पब्लिश करा था। इसको मैं आर्टिकल ओपन करके दिखा देता हूं। Again in depth quality article है, इसका मेन कीवर्ड था thousand amazing facts in Hindi. इसको मैं कॉपी करता हूं, गूगल पे सर्च करता हूं और यहाँ पर अगर हम देखें first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eight, nine और ये देखो टेन नंबर पर, पहले पेज पर टेन नंबर पर ये आर्टिकल रैंक कर रहा है। तो भाई लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने, और भी कोई भी ब्लॉग पोस्ट आप जाके देखोगे तो सारी रैंक हो रही है। उससे पहले देखो ये तेरह तारीख को डाला था, महिला संगीत एंकरिंग स्क्रिप्ट इन हिंदी। अगर इसको भी मैं सर्च करता हूँ, महिला संगीत कहाँ गया, महिला संगीत एंकरिंग स्क्रिप्ट इन हिंदी, इसको भी मैं सर्च करता हूँ तो पहली पोजीशन, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं और ये आठ, नौ, दस और ये लो ग्यारह नंबर पर मेरी वेबसाइट रैंक हो रही है, पाँच दिन पहले पब्लिश करा था। तो Live Proof आप लोगों के सामने। अब भाई यहाँ पर बात करते हैं कौन सी दो चीजें हैं जिसकी वजह से जो भी मैं पोस्ट लिख रहा हूं वो सारी रैंक कर रही है। तो भाई सबसे पहली चीज जो कि मैं हमेशा बोलता हूं, अगर इस चीज पे आप 80% फोकस कर लेते हो तो फर्क नहीं पड़ता आपकी वेबसाइट एक साल पुरानी है, दो साल पुरानी है, पांच साल पुरानी है या तीन महीने पुरानी है। अगर इस चीज पे आप फोकस कर लेते हो तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर Blog Post Rank होगा, डोमेन एज से फर्क नहीं पड़ेगा। अब मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं। जो पहली चीज है वो है भाई कीवर्ड रिसर्च। अगर कीवर्ड रिसर्च करके आप ऐसे कीवर्ड्स निकाल लेते हो जिन पर कंपटीशन कम है, जिन पर सर्च रिजल्ट कम है, उनको अगर आप टारगेट करते हो जिनका अच्छा सर्च वॉल्यूम है, तो आप डेफिनेटली रैंक कर जाओगे। डजेंट मैटर आपका ब्लॉग दो महीने पुराना है, पांच महीने पुराना है या पांच साल पुराना है। अब मैं आपको Live Proof दिखाता हूं। जैसे हमारा ये एक कीवर्ड था नींद भगाने के उपाय। अगर इसको मैं गूगल पर सर्च करता हूं नींद भगाने के उपाय, तो यहाँ पर देखो, जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं, मैं ऐसे कीवर्ड को टारगेट करता हूं जिनका यहाँ पर सर्च रिजल्ट हंड्रेड से कम हो। अब यहाँ पर देखो इस कीवर्ड के यहाँ पर सर्च रिजल्ट ही 69 है, तो अगर मैं घटिया से घटिया पोस्ट भी लिखता तो 70 नंबर पर मेरी Blog Post Rank कर जाती। और मैंने बढ़िया ए वन क्वालिटी लिखा है तो पहले पेज पर ही, दूसरे पेज पर ही मेरी ये Blog Post Rank कर गई। ऐसी अगर मैं और भी कितने भी कीवर्ड्स दिखाऊं, जैसे बाकी कीवर्ड आप देखो, kitty party meaning in Hindi, ये भी देखो काफी लो कंपटीशन वाला कीवर्ड है, तो इसके ऊपर भी मैंने आर्टिकल लिखा हुआ है। उसके बाद अगर मैं बात करूं एक हज़ार अमेजिंग फैक्ट्स इन हिंदी, इसको मैं सर्च करता हूं तो इसको देखो यहाँ पर, इस पे भी आप देखो लो कंपटीशन है। अब भाई बात आती है सबसे मेन कि भाई हम लो कंपटीशन वाले कीवर्ड निकालें कैसे, हमें कैसे पता चलेगा कि इस कीवर्ड पर हमें काम करना है या नहीं। अब वो प्रोसेस मैं बताता हूं, उसके बाद जो दूसरी सीक्रेट चीज है जिसकी वजह से मेरी Blog Post Rank कर रही है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो कीवर्ड रिसर्च का एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है जो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, अभी फिर बताने जा रहा हूं। और ये एक ऐसा प्रोसेस है जो नया ब्लॉगिंग में आया है ना पांच दिन पहले, वो भी इस प्रोसेस को फॉलो करके इजीली लो कंपटीशन वाले कीवर्ड निकाल सकता है। ऑलमोस्ट यहां पर फ्री है। तो सबसे पहले भाई हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें चाहिए यहां पर कीवर्ड जेब्रा एक्सटेंशन। तो अगर आप गूगल पे सर्च करोगे कीवर्ड जेब्रा क्रोम एक्सटेंशन, तो यहाँ पर चले जाना, बिल्कुल फ्री है। इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको ये जो क्रोम एक्सटेंशन है कीवर्ड जेब्रा ये मिल जाएगा। और इसके बाद आप यहाँ पर ये यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा एक्सटेंशन आ जाएगा। अपना यहाँ पर अकाउंट बना लेना, कुछ हद तक ये फ्री है, उसके बाद पेड है। तो यहाँ पर अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पर डोमेन एज सिलेक्ट कर लेना। आपको सर्च रिजल्ट में ये ऐसे डोमेन बता देगा जिनका यहाँ पर एक साल से भी कम एज है लेकिन वो रैंक हो रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर आप देख सकते हो वन ईयर सिलेक्ट करा हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग टू थ्री फोर फाइव year तक सिलेक्ट कर सकते हो। दूसरी चीज चाहिए भाई हमें एक एसईओ टूल जो कि होगा SemRush, जिसका हम यूज कर रहे हैं टूल्सपुर से। सो अगर आपको भी चीपेस्ट प्राइस में चाहिए तो आप टूल्सपुर से जाके खरीद सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक और Coupon Code भी मिल जाएगा, जिससे आपको काफ़ी सस्ते प्राइस में एसईओ टूल्स मिल जाएंगे। मैं इनका आप देख सकते हो सारे प्लान्स यूज कर रहा हूँ जिसमें मुझे सारे टूल्स मिल रखे हैं। तो हमें दो चीजें चाहिए, कीवर्ड जेब्रा का एक्सटेंशन और SemRush। अब मैं क्या करूंगा, जिन भी आर्टिकल जो भी आपका निश है उस निश में आपको क्या करना है, उस निश का जो भी आपका कीवर्ड रैंक कर रहा है ना वो कीवर्ड आप सर्च कर लो। जैसे मेरा एक कीवर्ड था anchoring script for Independence Day in Hindi, तो इसके ऊपर लास्ट वीडियो में मैंने बताई थी। तो इसको मैं सर्च करता हूं और यहाँ पर कीवर्ड जेब्रा में मेरा वन ईयर सिलेक्ट है। तो यहाँ पर देखो कीवर्ड जेब्रा मेरे को क्या बता देगा, कीवर्ड जेब्रा मेरे को बता देगा कि जितनी भी वेबसाइट आ रही है उनमें से आठ ऐसी वेबसाइट है इस कीवर्ड के लिए जिनकी एज एक साल से भी कम है, यानी एक साल से भी कम एज वाले डोमेन भी इस कीवर्ड के ऊपर रैंक कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पर एक सिग्नल मिल जाता है कि भाई यहाँ पर लो कंपटीशन है, क्योंकि यहाँ पर नई वेबसाइट भी रैंक कर रही है। अगर लो कंपटीशन है, नई वेबसाइट रैंक कर रही है, तो आप उस कीवर्ड पर काम कर सकते हो। अगर यहाँ पर सारी ऐसी वेबसाइट होती जिनकी एज एक साल से ज़्यादा है, दो साल है, पाँच साल है, तो मतलब यहाँ पर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पर सिर्फ हाई अथॉरिटी वेबसाइट रैंक कर सकती है। लेकिन हमें यहाँ पर आठ ऐसी वेबसाइट मिल गई हैं जिनकी एक जिनकी एज एक साल से भी कम है और इस कीवर्ड पर रैंक कर रही है। अब आपको क्या करना है, सिंपल कीवर्ड जेब्रा ने जो भी आपको वेबसाइट बताई है उन वेबसाइट को कॉपी करना है यहाँ से और अलग-अलग टैब में ओपन कर लेना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर ये इसने बताई है मेरे को आठ दो आठ वेबसाइट बताई है, तो मैं यहाँ पर तीन चार यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर तीन ओपन कर ली, ठीक है। एक तो ये है भाई लर्न टिप्स डॉट कॉम, उसके बाद ये है इंटल इंटली अकेडमी डॉट इन, उसके बाद ये है web zone Rashid dot in. अब हमें उसके बाद क्या करना है, आपके पास एक और एक्सटेंशन होना चाहिए सिमिलर वेब का। तो सिमिलर वेब से हम तीनों वेबसाइट, जो भी तीन चार पांच जितनी भी वेबसाइट आप निकालोगे उनका आपको ट्रैफिक चेक कर लेना है। अगर उस वेबसाइट पर सिमिलर वेब में दिखा रहा है ट्रैफिक है, जैसे ये जो है लर्न टिप्स, इस पर दिखा रहा है कि महीने का इकतीस हजार ट्रैफिक है, मतलब इस वेबसाइट ने काफी लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड पर काम करा हुआ है, अच्छे से कीवर्ड की रिसर्च करी हुई है, जिस वजह से यहां पर एक साल से कम एज होने के बाद भी इस वेबसाइट पर महीने का इकतीस हज़ार ट्रैफिक आ रहा है और डे बाय डे ग्रो हो रहा है। अब आपको ऐसी ही वेबसाइट निकालनी है तो सिमिलर वेब से देख लेना, जिस वेबसाइट पर ट्रैफिक ना दिखाए उसको आप एलिमिनेट कर सकते हो। जैसे ये वाली है, इस पर भी महीने का आप देख सकते हो साढ़े तीन हज़ार के आसपास ट्रैफिक है, तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे कीवर्ड्स होंगे जो कि काफ़ी लो होंगे। उसके बाद वेब जोन राशिद, अगर इसको मैं चेक करूँ तो इस पर भी आप देख सकते हो ढाई हज़ार का ट्रैफिक है। तो हमारे पास तीन में से ये वाली वेबसाइट है लर्न टिप्स डॉट कॉम, जिस पर सबसे ज्यादा ट्रैफिक है, तो हम इसको लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इस बंदे ने ऑलरेडी मेहनत करके लो कंपटीशन कीवर्ड निकाले हुए हैं, तो हम क्या करेंगे, इसने जो मेहनत करी हुई है उसी मेहनत में से हम कीवर्ड्स निकाल लेंगे। तो उसके लिए चाहिए भाई हमें SemRush टूल। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इसको SemRush को मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। टूल्सपुर से मैंने परचेज करा हुआ है, आप भी परचेज कर सकते हो, चीपेस्ट प्राइस में मिल जाएगा, Coupon Code भी नीचे दे रखा है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, जो हमेशा हम करते हैं, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, इस वेबसाइट को कॉपी करूंगा, यहाँ पर SemRush में जाके डालूंगा एंड यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इस वेबसाइट के देखूंगा SemRush इस वेबसाइट के बारे में क्या बताता है कि इस वेबसाइट पर कितने कीवर्ड्स हैं, कितने लो कंपटीशन कीवर्ड्स पर ये रैंक कर रही है, क्या स्टैट्स है, कितने बैकलिंक है, जिससे हमें वेबसाइट का थोड़ा और आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो SemRush ने इसका डाटा लोड करना शुरू कर दिया है। तो आप भी देख सकते हो जितना सिमिलर वेब ने दिखाया था उतना ही यहाँ पर इस पर ट्रैफिक दिख रहा है, नहीं उससे ज़्यादा दिख रहा है आई थिंक, हाँ ऑलमोस्ट उतना ही अप्रोक्सीमेटली। वहाँ पर इकतीस हज़ार दिखा रहा था, यहाँ पर चालीस हज़ार के पास आसपास दिखा रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, सीधा जाएंगे इसके ऑर्गेनिक कीवर्ड्स में, ठीक है। ऑर्गेनिक कीवर्ड्स में जाएंगे, यहाँ पर आपको अलग-अलग कंट्री के हिसाब से कीवर्ड दिख जाएंगे। अगर आपको इंडिया को टारगेट करना है तो यहाँ पर आप इंडिया सिलेक्ट कर सकते हो, यूएस को टारगेट करना है तो यूएस सिलेक्ट कर सकते हो, कनाडा को, जो भी कंट्री को आपको टारगेट करना है उस कंट्री के कीवर्ड्स आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी हम हिंदी ब्लॉग पे काम कर रहे हैं, मंगेश भारद्वाज के लिए सर्च कर रहे हैं, तो मैं क्या करूंगा, इंडिया को टारगेट करूंगा, तो यहां से इंडिया सिलेक्ट कर सकता हूं। इंडिया में आप देखो साढ़े तीन हजार यहां पर कीवर्ड्स रैंक कर रहे हैं। अब ये आ गए हमारे सामने कीवर्ड्स। अब एक चीज ध्यान से देखो, जैसा कि मैंने बताया ना, एक साल से भी कम एज की वेबसाइट है तो डेफिनेटली लो कंपटीशन कीवर्ड पे काम करा होगा, तभी यहाँ पर इतना ज्यादा ट्रैफिक यहाँ पर आ रहा है एक साल से भी कम में। अगर आप देखोगे ग्रोथ कितनी तगड़ी है, मई में सिर्फ 6000 ट्रैफिक था, उसके बाद जून में 21,000 हो गया और यहाँ पर जुलाई में आप देख सकते हो ऑलमोस्ट चालीस हज़ार हो गया। तो अगर इस वेबसाइट की आप ऑर्गेनिक कीवर्ड देखोगे, सबकी देखो कीवर्ड डिफिकल्टी कितनी कम है। तो भाई ये एक मैजिकल प्रोसेस है जो कि मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूं। देखो सारे अभी तक मैंने कोई सर्च वॉल्यूम का फिल्टर नहीं लगाया, कोई कीवर्ड डिफिकल्टी का फिल्टर नहीं लगाया, कोई पोजीशन का फिल्टर नहीं लगाया, उसके बावजूद भी देखो सारे लो कॉम्पिटिशन कीवर्ड है, सारे आपको ग्रीन दिख रहे होंगे। ऑलमोस्ट यहाँ पर पंद्रह से कम कीवर्ड डिफिकल्टी वाले कीवर्ड है सारे, देखो सारे के सारे।
और सर्च वॉल्यूम भी देखो, सर्च वॉल्यूम भी अच्छा खासा है, 2000, 1600, 1900, 210, 880। तो अब क्या करना है आपको, इन में से, इन सारे कीवर्ड्स में से जो भी आपके निश से रिलेटेड कीवर्ड है उन कीवर्ड को आप जाके अपने ब्लॉग पे टारगेट कर सकते हो। अब सिर्फ ये नहीं करना है कि यहाँ पे दिखा रहा है तो सीधा कीवर्ड को जाके टारगेट कर दिया, उस कीवर्ड को आपको मैनुअली भी चेक करना है। तो क्या करना है, जो भी आपका कीवर्ड लोगे उस कीवर्ड को उठाओ, गूगल पे जाके डालो एंड वहां पर देखो जब आप उस कीवर्ड को सर्च करते हो तो कीवर्ड जेब्रा के थ्रू कितनी नई वेबसाइट आती है। अगर वहां पर आपको दिख रही है पांच, दस, पंद्रह नई वेबसाइट रैंक कर रही है एक साल से भी कम एज की, मतलब वो कीवर्ड काफी लो कंपटीशन वाला है, उसको आप टारगेट कर सकते हो। दूसरी चीज देखो कि अगर उसमें लो डीएपीए वाली वेबसाइट रैंक कर रही है जिनका डीए दस है, बारह है, तेरह है, पंद्रह है, तो वो भी आपके लिए प्लस पॉइंट है। तीसरी चीज देखो कि अगर वहां पर कोई फोरम वेबसाइट जैसे कोरा हो गया, कोई और फोरम या फिर कोई यूट्यूब वीडियो रैंक कर रही है, तो वो भी आप एक प्लस पॉइंट ले सकते हो। ऐसे आपको सिर्फ कीवर्ड रिसर्च टूल में देख के टारगेट नहीं करना है, मैनुअली भी सर्च करना है, उसके बाद आपको उस कीवर्ड पर काम करना है अगर आपको वहां पर ये सारी चीजें दिखती हैं। अब भाई बात कर लेते हैं दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि मेरा जो ब्लॉग है उस पर जो भी मैं ब्लॉग लिख रहा हूं वो इतना जल्दी विद इन 24 आवर्स में इंडेक्स भी हो रही है और रैंक भी कैसे हो रही है। तो पहली चीज़ तो भाई जैसा कि मैंने बोला 80% कीवर्ड रिसर्च है। मैं कीवर्ड रिसर्च करके ऐसे ही कीवर्ड को टारगेट करता हूं जिन पे कंपटीशन कम होता है, इस वजह से वो रैंक कर जाते हैं। दूसरी चीज़ भाई मेरे ब्लॉग की अथॉरिटी है, हालांकि ये मल्टीनिश ब्लॉग है लेकिन फिर भी ब्लॉग की अथॉरिटी है, क्योंकि इस ब्लॉग पर मैं जेन्युइन काम कर रहा हूं, जेन्युइन कंटेंट डाल रहा हूं। बैकलिंक यहां पर जो भी बने हुए हैं वो ऑटोमेटिक यानी कि जेन्युइन बैकलिंक बने हुए हैं, कोई भी मैनुअल बनाए हुए बैकलिंक नहीं है। तो सारा काम यहां पर ऑथेंटिक हो रहा है। दूसरी चीज, ये डोमेन यहां पर चार साल से भी ज्यादा पुराना है। अगर आप देखोगे गूगल पे जाके सर्च करोगे मंगेश भारद्वाज डॉट कॉम, चलो वो भी मैं आपको चेक ही करा देता हूं, डोमेन डोमेन एज चेकर, तो इस पर मैं आपको अपने डोमेन की एज भी चेक करा देता हूं। तो दूसरा जो मेन रीजन है वो यही है कि मेरे इस ब्लॉग की अथॉरिटी बन रखी है मल्टी निश होने के बाद भी। तो दूसरी चीज़ यही एक रीज़न है, इसकी मैं आपको एज चेक करा देता हूं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो इस डोमेन की मंगेश भारद्वाज डॉट कॉम की आप देख सकते हो चार साल छः महीने, साढ़े चार साल से भी ज़्यादा पुराना ये डोमेन है। तो इस वजह से भी अथॉरिटी बन रखी है। लेकिन ये आपकी सेकेंडरी चीज़ है, अगर आपका नया ब्लॉग है तो आपकी अथॉरिटी कहाँ से होगी? तो उस केस में आपको 80%, मैं कहूँगा 90% ध्यान देना है कीवर्ड रिसर्च करने में। दो दिन लगाओ, पांच दिन लगाओ, एक हफ्ता लगाओ, लेकिन ऐसे कीवर्ड पे काम करो जिन पे आप काम करते ही आपका ब्लॉग इंडेक्स भी होने लग जाए और रैंक भी होने लग जाए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको बैकलिंक की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको कोई बहुत ज़्यादा एसईओ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको ऑन पेज एसईओ करना है, ब्लॉग को पब्लिश करना है, ब्लॉग आपका रैंक हो जाएगा। पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको अपनी ब्लॉगिंग जर्नी में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, ब्लॉगिंग कैसे करना है, एडसेंस में अप्रूवल में कोई दिक्कत आ रही है, कहीं पर भी कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूं हमारी प्राइवेट ब्लॉगिंग कम्युनिटी जो कि टेलीग्राम पर है, वो आप ज़रूर से ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा प्रॉपर टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पर ऑलमोस्ट सारे एक्टिव मेंबर हैं, जहाँ पे लोग अपनी क्वेरी पूछते हैं एंड जिनको उनका आंसर पता है वो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। हमारा यहाँ पर टेलीग्राम का ग्रुप भी है जहाँ पर मैं सारी अपडेट देता हूँ, क्या वीडियो आने वाली है A to Z, and Telegram group भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो ओनली एंड ओनली तेरह सौ हाईली यहाँ पर एक्टिव मेंबर्स हैं जो कि एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, कहीं पर भी फंस रहे हो ब्लॉगिंग जर्नी में, तो यहाँ पर आके आप अपनी क्वेरी पूछ सकते हो, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। मैं आपको रिप्लाई दूंगा या फिर जो भी आपको एक्टिव यहाँ पे होगा, जिसको भी सॉल्यूशन पता होगा, वो आपको यहाँ पर आंसर डेफिनेटली देगा। सो मेक श्योर ये private Telegram channel, private Telegram community आप जरूर से ज्वाइन करो। ये पब्लिक नहीं है, सिर्फ जो हमारे वीडियोस देखते हैं उन्हीं के लिए है। तो मेक श्योर ये जरूर से आप चेकआउट करो।